चलिए भाई, परमाणु को अपन स्टार्ट कर रखा है, ठीक है, जिसके अंदर परमाणु के कणों को हम देख चुके हैं, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, कैसे इन्हें किसी परमाणु में, किसी अणु में, परमाणु धनायन, परमाणु ऋणायन में किस प्रकार निकालते हैं देख लिए। कल हमने इसके ऊपर कुछ क्वेश्चंस भी डिस्कस कर लिए थे, क्लियर है। साथ ही हमने यहाँ पर देख लिया था कि जो परमाणु मॉडल हैं उनको भी क्या कर लिया था हमने, डिस्कस कर लिया था। उसके अंदर रदरफोर्ड मॉडल और बोहर का मॉडल और थॉम्सन मॉडल। बोहर मॉडल जो था वो किसके ऊपर था, आपके इलेक्ट्रॉन जो गति कर रहा है, है ना, किसके, नाभिक के पथ पर, है ना, जो चक्रीय पथ है उस पर गति कर रहा है, तो उस दौरान वहां पर क्या कर रहा है, उसकी एक त्रिज्या बन रही है, उसकी एक वेग आ रहा है और उसका क्या आ रहा है, एक ऊर्जा आपको देखने के लिए मिल पा रही है। इसी कारण से जब इलेक्ट्रॉन एक कोश से दूसरे कोश में जाएगा, या तो उसको ऊर्जा अवशोषित करनी पड़ेगी या उच्च ऊर्जा कोश से नीचे वाले कोश में आएगा तो ऊर्जा को क्या करना पड़ेगा, निष्कासित करना पड़ेगा। ये उस उत्सर्जित और अवशोषित ऊर्जा के कारण आपका क्या बनेगा, एक स्पेक्ट्रम बनना क्या हो जाएगा, प्रारंभ हो जाएगा। और इस स्पेक्ट्रम के कारण ये जो स्पेक्ट्रम बनता है वो एक रेखीय स्पेक्ट्रम बनता है, जिसमें क्या बनती है, रेखाएं बनती है। इन रेखाओं को क्या बोला जाता है, श्रेणी बोला जाता है। क्या बोला जाता है, श्रेणी। और इन श्रेणियों के पर्टिकुलर कुछ नाम रखे गए, जिनमें सबसे पहली श्रेणी जो थी वो लाइमन श्रेणी थी, जिसकी ऊर्जा हमने निकाली। उसके बाद आपकी बामर श्रेणी थी, उसके बाद आपकी ब्रैकेट श्रेणी थी, उसके बाद आपकी पफुंड श्रेणी थी। इस तरह से लाइमन, बामन, पाशन, ब्रैकेट और पफुंड श्रेणी को हम क्या कर चुके थे, देख चुके थे। आज की क्लास में इन श्रेणियों के अंदर क्या होता है, इलेक्ट्रॉनों का जब ट्रांजिशन होता है, इलेक्ट्रॉन जब ट्रांजिस्ट करना स्टार्ट करता है, तो ऐसी परिस्थिति में हमारे पास क्या बनती है, इनकी तरंग दैर्ध्य बनती है। क्या बनती है, तरंग दैर्ध्य बनती है। तो उस तरंग दैर्ध्य को निकालेंगे, क्योंकि इलेक्ट्रॉन जब नीचे ऊर्जा कोश से उच्च ऊर्जा कोश में जाएगा या उच्च ऊर्जा कोश से कहां जाएगा, नीचे वाले कोश में आएगा, तो वहां से क्या करेगा, वो ऊर्जा को निकालेगा या ऊर्जा को ग्रहण करेगा। तो ऊर्जा को ग्रहण करते वक्त और निष्कासित करते वक्त ये जो ऊर्जा निकलती है वो किसके रूप में निकलती है, फोटोन के रूप में निकलती है, एक रेडिएशन के रूप में निकलती है, एक तरंग के रूप में निकलती है। और जब किसी के पास तरंग होगी तो तरंग के पास क्या हो जाएगी, उसकी तरंग दैर्ध्य भी होगी। क्या हो जाएगी, तरंग दैर्ध्य भी हो जाएगी। तो जैसे कि ये मेरा नाभिक परमाणु का, ये क्या है, मेरा नाभिक है, ये रहा नाभिक, और इस नाभिक के पर क्या है आपका कोश है। और यहां पर क्या उपस्थित है? इलेक्ट्रॉन। कौन उपस्थित है? इलेक्ट्रॉन। इस इलेक्ट्रॉन को यदि कहीं से ऊर्जा मिली तो ये उस ऊर्जा को क्या करेगा? अवशोषित करेगा। इसका क्या करेगा? अवशोषण करेगा। और अवशोषण करने पर ये क्या करेगा? इस ऊर्जा से नीचे की ऊर्जा के कोश से कहां चला जाएगा? ऊपर के ऊर्जा कोश में चला जाएगा। ठीक इसी प्रकार से ये दूसरा मेरे पास परमाणु है, ये इसका नाभिक है और ये इसके क्या है? कोश है। और इसका जो इलेक्ट्रॉन है वो कहाँ है? उच्च ऊर्जा के कोश में। किसके अंदर है? उच्च ऊर्जा के कोश में। और उच्च ऊर्जा के कोश में तो जब ये नीचे वाले कोश में आएगा तो ये क्या करेगा? ऊर्जा को क्या करेगा? निष्कासित करेगा, उत्सर्जित करेगा। क्या करेगा? निष्कासित करेगा या उत्सर्जित करेगा। ये ऊर्जा जिस रूप में अवशोषित होगी या उत्सर्जित होगी, और ये किस रूप में जाएगी? ये किसके रूप में जाएगी? तरंग के रूप में। किसके रूप में? तरंग के रूप में, जिसे हम क्या बोलते हैं? फोटोन के नाम से जानते हैं। किसके नाम से जानते हैं? फोटोन के नाम से जानते हैं। बाद में इसे क्वांटा भी बोला गया था। क्या बोला गया था? क्वांटा के नाम से। ऊर्जा का एक पैकेट जिसे क्या बोला जाता है? क्वांटा बोला जाता है। तो ये फोटोन के रूप में निकलती। इसकी एक ऊर्जा होती है जिसे हम किसके नाम से जानते हैं? ई बराबर एच न्यू के नाम से जानते हैं। जहां पर एच क्या हो जाएगा? प्लांक नियतांक हो जाएगा, और न्यू क्या हो जाएगी? आपकी फ्रीक्वेंसी हो जाएगी। क्या हो जाएगी? फ्रीक्वेंसी आपको यहां पर क्या हो जाएगी? देखने के लिए मिल पाएगी। तो इस तरह से हम यहां पर क्या करेंगे, ये इलेक्ट्रॉन जब जाएगा तो यहां पर आपकी देखी थी कि कल की क्लास में हमारे रेखीय स्पेक्ट्रम बना था। तो इस स्पेक्ट्रम की सबसे पहली श्रेणी कौन सी थी? हमारी लाइमन श्रेणी थी। कौन सी थी? लाइमन। क्लियर है? आज इनको ऐसे रेखा के रूप में बना रहे हैं। लाइमन के बाद कौन सी आ जाएगी? बामर श्रेणी आ जाएगी। कौन सी आ जाएगी? बामर। ठीक है, बामर के बाद कौन सी हो जाएगी? पाशन श्रेणी। कौन सी आ जाएगी? पाशन। पाशन के बाद कौन सी आ जाएगी आपकी? ब्रैकेट श्रेणी आ जाएगी। कौन सी आ जाएगी? ब्रैकेट आ जाएगी। ठीक है, और ब्रैकेट के बाद कौन सी आ जाएगी? देखिए कुछ किताबों में इसे पफुंड भी लिखा गया है और कुछ किताबों में इसे क्या लिखा गया है? फुंड भी लिखा हुआ है ना। तो कहीं पर आप पढ़ेंगे तो इसको पफुंड भी दिखेगा और कहीं पर आप देखेंगे तो इसे क्या लिखा गया है? फुंड भी लिखा हुआ है। क्या लिखा हुआ है? फुंड भी लिखा है। तो कुछ इसे पफुंड बोलती है और कुछ क्या बोलते हैं? इसे फुंड के नाम से क्या किया जाता है? जाना जाता है। तो पफुंड भी बोल सकते हैं और फुंड श्रेणी के नाम से जाना जाता है। अब इसके ऊपर ये निरंतर इस तरह से श्रेणियां क्या करती जाएगी? चलती जाएगी। और ये श्रेणियां कब तक चलेगी? अनंत तक चलेगी। क्या चलेगी? अनंत तक चलेगी। अब कोई भी इलेक्ट्रॉन जब उच्च श्रेणी से नीचे वाली श्रेणी के अंदर आएगा, है ना, नीचे वाली के अंदर आएगा, तो उस टाइम पे क्या बनेगी? यहां पर स्पेक्ट्रम रेखाएं बनेगी। क्या बनेगी? स्पेक्ट्रम रेखा मिलेगी। तो आज हमें यहां पर क्या ज्ञात करना है? स्पेक्ट्रम रेखाओं की संख्या। क्या ज्ञात करनी है? स्पेक्ट्रम रेखाओं की संख्या, है ना, कि कितनी स्पेक्ट्रम रेखाएं यहां पर क्या करती है, बनती है, उनके नंबर हमें क्या करने, ज्ञात करने। जब इलेक्ट्रॉन उच्च ऊर्जा कोश से कहां है, निम्न ऊर्जा कोश की तरफ आना स्टार्ट करे। जैसे कि यदि इलेक्ट्रॉन कहां से आपका, जैसे मैं यहां पर लाइमन के लिए क्या कर दूंगा, एल उपयोग कर लूंगा, और इसके लिए कितना हो जाएगा, एन वन हो जाएगा। क्या हो जाएगा, एन वन हो जाएगा। इसी तरह से बामर के लिए बी यूज कर लूंगा और इसके लिए कितना हो जाएगा, एन टू हो जाएगा, ठीक है। इसीलिए पाशन के लिए क्या हो जाएगा, पी यूज कर लूंगा, उसके लिए क्या हो जाएगा, एन थ्री हो जाएगा। इसी तरह से ब्रैकेट के लिए वापस क्या कर दूंगा, बी डैश का यूज कर लूंगा और यहां पर कितना हो जाएगा, एन फोर हो जाएगा। और इसी तरह से पफुंड के लिए क्या यूज कर लूंगा, आपका पी एफ का यूज कर लूंगा और इसके लिए एन क्या हो जाएगा, फाइव हो जाएगा। ये बार बार मुझे इतने बड़े बड़े नाम ना लिखने पड़े इसलिए क्या कर दिया मैंने, शॉर्ट में इनको लिख दिया। लाइमन के लिए एल, बामर के लिए बी, पाशन के लिए पी, ब्रैकेट के लिए क्या हो जाएगा, बी डैश, क्योंकि दो दो है ना, एक बामर है और एक ब्रैकेट है, तो इसलिए एक को लिख दिया बी तो दूसरे को क्या बोल दिया, बी डैश। ऐसे ही नाम दे दिए, आप कुछ भी दे सकते हैं ना। और पफुंड के लिए क्या लिख दिया, पी एफ को आपको लिख दिया है ना। पफुंड की स्पेलिंग होती है P F U N D, तो इसलिए पफुंड वहां से हो चुका है। क्लियर है, एन फोर, और इसी तरह से अनंत तक चलती रहेगी। तो यदि आपका इलेक्ट्रॉन पी एफ से कहां पर ट्रांजिशन करे, लाइमन में, कहां पर ट्रांजिशन करे, पी एफ से लाइमन में क्या करे, ट्रांजिशन करे। तो यहां से हम क्या कर लेंगे, इसके लिए यहां पर लिख देंगे एन टू कितना हो जाएगा, फाइव हो जाएगा, और जो एन वन है जहां पर आ रहा है वो कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। कितना हो जाएगा, पफुंड के लिए एन टू मतलब जहां से आ रहा होता है, टू का मतलब ये नहीं है यहां टू लगाना है, टू मतलब जस्ट उससे ऊपर वाली श्रेणी। तो कहां से इलेक्ट्रॉन आ रहा है, पफुंड से आ रहा है, और कहां पर आ रहा है आपका, लाइमन में। कहां पर आ रहा है, लाइमन में। तो यहां पर कितनी स्पेक्ट्रम रेखाओं का निर्माण होगा, तो स्पेक्ट्रम रेखाएं जब बनाई जाती है तो यहां पर जैसे मैंने यहां पर स्पेक्ट्रम रेखाएं बनाई, तो सबसे पहले इलेक्ट्रॉन को कहां से आना पड़ेगा, पफुंड से कहां आना पड़ेगा, ब्रैकेट में आना पड़ेगा। कहां आना पड़ेगा, ब्रैकेट में। इसकी कहानी कुछ ऐसी है जैसे कि मैंने यहां पर क्या बना दिए, सीढ़ियां बना दी, स्टेयर बना दिए। ये क्या है, सीढ़ियां। क्लियर है। तो अगर यहां पर आप खड़े हुए हो, है ना, तो आप कूद करके डायरेक्ट नीचे थोड़ी ना आ सकते हो। आपको क्या करना पड़ेगा, पहले इस सीढ़ी पे आना पड़ेगा, फिर इस सीढ़ी पे आना पड़ेगा, फिर इस सीढ़ी पे आना पड़ेगा, फिर इस सीढ़ी पे आना पड़ेगा। अब कुछ कुछ होते नहीं सर मैं तो कूद के नीचे ही आऊंगा, तो पड़ वड़ जाएगा, माता वाता पड़ जाएगा, इसलिए एक एक सीढ़ी करके आ, है ना। कहते हैं ना जो आपकी ऊंचाइयां होती है, ऊंचाई पे जाने के लिए एक एक सीढ़ी का ही उपयोग करना चाहिए, है ना। डायरेक्ट कूद के नहीं जाना चाहिए, कूद के जाओगे तो कहीं ना कहीं गिर जाओगे, शायद एक बार तो पहुंच जाओ मगर नीचे वापस आ जाओगे। और एक एक सीढ़ी करके मेहनत करके चढ़ोगे और मेहनत करके उतरोगे तो बराबर रेगुलरिटी बनी रहेगी। सेम चीज यहां पर भी है। तो सबसे पहले पफुंड से कहां आएगा इलेक्ट्रॉन, ब्रैकेट में आएगा। फिर ब्रैकेट से कहां पर आएगा, पाशन में आएगा। पाशन से कहां पर आएगा? आपका बामर में आएगा। और बामर से फिर कहां पर आएगा? लाइमन में आएगा। तो पहले टोटल श्रेणियां यहां पर कितनी बनी? चार स्पेक्ट्रम रेखाएं बनी। कितनी बनी? चार स्पेक्ट्रम रेखाएं बनी। तो ये बन गई इसकी। क्लियर है? पक्का? इसके बाद ये स्पेक्ट्रम श्रेणियां वापस किससे चलेगी? ब्रैकेट से चलेगी। किससे चलेगी? ब्रैकेट से चलेगी। तो ब्रैकेट से चलेगी तो ब्रैकेट से कितनी चलेगी ये आपकी? सबसे पहले ब्रैकेट से कहां पर आएगी? आपकी पाशन में। फिर पाशन से कहां पर आएगी ये? बामर में। और बामर से वापस कहां पर आ जाएगी? लाइमन में। तो ये किससे चलने वाली है? आपकी ब्रैकेट से चलने वाली है। कितनी है? ब्रैकेट से चलने वाली है। फिर इसके बाद आगे की तरफ चलेंगे और तो आगे की तरफ और चलें तो अब कहां से चलेगी? पाशन से चलेगी। तो पाशन से कहां चलेगी? बामर के अंदर। और बामर से कहां चलेगी? लाइमन के अंदर। फिर ये दो और स्पेक्ट्रमी रेखाओं का निर्माण हो गया। अब फिर कहां से चलेगी? बामर से चलेगी। कहां से चलेगी? सॉरी, हाँ बामर से चलेगी। तो ये बामर से चल गई, किसके अंदर? लाइमन के अंदर। तो दो कितनी बनी? चार बनी यहां पर, उसके बाद तीन बनी यहां पर, दो बनी यहां पर और एक बनी यहां पर। तो जब भी इलेक्ट्रॉन कहां से? पफुंड से लाइमन में आएगा तो कुल श्रेणियों का नंबर कितना हो जाएगा? कितना हो जाएगा? टोटल श्रेणियों का नंबर हो जाएगा बेटा दस। कितना हो जाएगा? दस। यहां पर स्पेक्ट्रमी रेखाओं का क्या हो जाएगा? निर्माण होना स्टार्ट होगा। जब वो चलेगा तो पहले इलेक्ट्रॉनों को क्या करना पड़ेगा? यहां से लाइमन तक आना पड़ेगा। फिर इसी तरह से वो बामर में आएगा तो बामर से भी यहां तक आना पड़ेगा। फिर वापस यहां पर आपके सॉरी ब्रैकेट से भी आना पड़ेगा, पाशन से भी आना पड़ेगा और बामर से भी आना पड़ेगा। तो कुल स्पेक्ट्रमी रेखाओं की संख्या पूछेंगे तो तो कितनी हो जाएगी? दस हो जाएगी। यहां पर कितनी हो जाएगी? दस हो जाएगी। तो कभी भी आपको कुल स्पेक्ट्रमी रेखाओं की संख्या पूछी जाए तो अब हर बार तो यहां पर ये कर नहीं सकते, हर बार तो यहां पर ये कर नहीं सकते। अगर हर बार ये करने बैठेंगे तो कहां से काम चल पाएगा? नहीं हो पाएगा ना। तो करें क्या सर? अब स्पेक्ट्रमी रेखाओं को ऐसी परिस्थिति में कैसे निकालेंगे? किस तरह से हम स्पेक्ट्रमी रेखाओं को यहां पर निकाल सकते हैं? तो इन स्पेक्ट्रमी रेखाओं को निकालने के लिए क्या बना रखा है? एक सूत्र बना रखा है। क्या बना रखा है? सूत्र बना रखा है। तो कभी भी हमें निकालना है कुल स्पेक्ट्रम रेखा, कुल स्पेक्ट्रम रेखा कितना हो जाएगा आपका? सबसे पहले लिख देंगे N2 माइनस एन वन, फिर कितना हो जाएगा N2 माइनस एन वन, और कितना हो जाएगा प्लस वन, कितना हो जाएगा प्लस वन यहां पर आ जाएगा, और डिवाइडेड बाय कितना कर देंगे टू कर देंगे। तो यहां पर ये कितना हो जाएगा आपका पांच माइनस दो, और यहां पर ये कितना हो जाएगा पांच माइनस दो और प्लस कितना हो जाएगा एक हो जाएगा, ठीक है। तो ये कितना बच जाएगा आपका, यहां से तीन यहां पर आ गया ना, तो ये माइनस करेंगे तो ये तीन, तीन और तीन छः, ये कितना कर देना माइनस वन कर देना, कितना हो जाएगा एन माइनस वन, ये कितना हो जाएगा माइनस का वन, तो ये पाँच और ये कितना हो जाएगा माइनस का दो आ जाएगा, ये आ जाएगा माइनस का दो और ये कितना हो जाएगा माइनस का एक, और यहाँ पर ये कितना हो जाएगा नीचे दो, तो ये कितना हो जाएगा तीन हो जाएगा, और ये कितना हो जाएगा माइनस का तीन, और कितना बच जाएगा दो बच जाएगा। हाँ, तो ये बचा माइनस का तीन और ये पांच, तो ये कितना बचा दो बच गया, और दो से दो ये कट गया, तो यहां से कितना आ जाएगा तीन। हम्म, तो यहाँ पर ये कुल पाँच, एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच से अपन आ गए एक में। अच्छा यहां से कितना आ गया था ये दो, ये पांच माइनस कर देना एक, तो ये कितना हो जाएगा आपका यहां पर चार हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा पांच माइनस एक, और ये कितना हो जाएगा पांच माइनस एक, और ये कितना हो जाएगा प्लस एक, और भाजक कितना हो जाएगा दो। तो पांच माइनस एक करोगे तो ये कितना हो जाएगा चार हो जाएगा, और यहां से ये कितना हो जाएगा ये प्लस का एक माइनस का एक जीरो, तो ये हो जाएगा पांच, भाजक दो, दो से दो डट कट जाएगा, तो पांच दूनी कितना हो जाएगा दस। तो टोटल स्पेक्ट्रम लाइंस कितनी हो जाएगी टी एस एल बराबर कितनी आ जाएगी दस आ जाएगी, कितनी आ जाएगी दस आ जाएगी। क्लियर है। तो सबसे पहले क्या करना है N two minus N one बराबर कितना हो जाएगा N two minus N one plus one भाजक दो। एन टू हमारा कहां से आ रहा था पांच से आ रहा था, किस में आ रहा था एन वन में आ रहा था, तो फाइव माइनस वन यहां पर कितना हो जाएगा पांच, फिर माइनस का वन यानी एन वन, और ये कितना हो जाएगा प्लस वन, प्लस का एक माइनस का एक कट गया, कितना बचा पांच, ये पांच दूनी कितना हो गया, यहां से बचा चार, चार से इसे भाग दिया तो दो हो जाएगा, पांच दूनी दस, तो यहाँ कितना हो जाएगा वापस दस हो जाएगा। क्लियर है, बोलिए क्लियर है क्या? यहाँ पर कैसे निकालेंगे कुछ स्पेक्ट्रम संख्या को, तो अगर बनाने के लिए पूछा जाए तो ये इस तरह से बन जाएगी, और डायरेक्ट सूत्र से निकालना हो तो इस तरह से निकाल देंगे। जैसे मैं आपको एक और एग्जांपल देता हूं, जैसे हम यहां पर क्या कर लेते हैं, आपकी जो आपका ब्रैकेट है, ब्रैकेट से हम कहां आ रहे हैं, लाइमन में आ रहे हैं। कहां पर आ रहे हैं, ब्रैकेट से कहां आ रहे हैं, लाइमन के अंदर आ रहे हैं। तो अगर हम बात करें तो ब्रैकेट के लिए कितना हो जाता है, चार हो जाता है। कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। तो यहां पर इसके लिए एन टू कितना लिख दोगे आप, चार रख दोगे, और एन वन कितना लिख दोगे आप, यहां पर वन लिख दोगे। चलो मुझे टोटल स्पेक्ट्रम लाइंस बना के बताओ कितनी आ जाएगी, संख्या निकाल के बताओ सूत्र से, जल्दी से निकाल के बताओ कितनी आ जाएगी। बंद है हम्म पंखा बंद है, पंखा कितनी आ जाएगी स्पेक्ट्रम रेखाएं, छह स्पेक्ट्रम रेखाएं आ रही है। देखते हैं सूत्र में लगा करके। सबसे पहले सूत्र क्या आपका, N two minus N one, N two minus N one और प्लस वन, भाजक कितना कर देंगे, दो कर देंगे। तो एन टू कितना है हमारे पास, चार, माइनस कितना करना है, एक, ब्रैकेट एन टू कितना है, चार, माइनस एन वन इस बार कितना है, वाई माइनस का वन, और ये कितना हो जाएगा प्लस का वन, भाजक दो, ये कितना हो जाएगा हमारा यहाँ पर तीन हो जाएगा, और ये प्लस का वन माइनस का वन जीरो, ये कितना हो जाएगा चार, चार भाजक दो करेंगे तो ये कितना हो जाएगा दो, टोटल कितनी हो जाएगी छह। तो टोटल स्पेक्ट्रम रेखाओं की लाइंस कितनी बन जाएगी, सिक्स बन जाएगी। अब इसको बना करके देखते हैं कि बन रही है या नहीं बन रही है, तो इसको बना करके देख लेते हैं, आ जाइए। तो यहाँ पर सबसे पहले क्या आ जाएगा आपका लाइमन, फिर बामर, फिर आपका पाशन, फिर ब्रैकेट, फिर पफुंड, और फिर आपका लास्ट में आगे चलते रहेंगे, है ना। अभी तो हमें इसकी जरूरत ही नहीं। हमारा इलेक्ट्रॉन कहां से ट्रांजिशन कर रहा है, ब्रैकेट से ट्रांजिशन कर रहा है। कहां से कर रहा है, ब्रैकेट से। तो बना लेते हैं यहाँ पर। सबसे पहले ब्रैकेट से कहां आएगा, पाशन में, फिर ब्रैकेट से कहां आएगा, बामन में, और ब्रैकेट से कहां आएगा, लाइमन में। कितनी रेखाएं बनी, तीन। उसके बाद वापस आपकी, अब कहां से आएगा, पाशन से कहां आएगा, बामर में आएगा, पाशन से कहां आएगा, लाइमन में। कितनी रेखाएं बनी, दो, तीन यहां बन गई, दो यहां बन गई। उसके बाद कहां पे आएगा आपका, बामर से कहां आएगा, लाइमन में। कितनी बन जाएगी आपकी, एक। तो तीन और दो पांच, पांच प्लस एक, तो वापस छह रेखाएं ही बन रही है। तो यहां पर जो सूत्र से निकाल रहे हैं वही यहां पर भी क्या हो रहा है, देखने के लिए मिल पा रही है। एक और उदाहरण कर लेते हैं अपन यहाँ पर। इस बार अपन क्या कर लेते हैं, फफूंड से कहां पर लेकर के आ रहे हैं अपन? यहां पर पाशन के अंदर लेके आ रहे हैं। किसके अंदर लेके आ रहे हैं? फफूंड से पाशन के अंदर लेके आ रहे हैं। इसके अंदर बताओ आप, चलिए कितनी स्पेक्ट्रम रेखाएं बनेगी? कुल स्पेक्ट्रम रेखाओं की संख्या कितनी हो जाएगी यहां पर? टोटल नंबर ऑफ स्पेक्ट्रम रेखाएं कितनी हो जाएगी? कितनी आ रही है? हाँ तीन। कितनी आ रही है? तीन। तो सबसे पहले देख लेते हैं यहां पर फफूंड, फफूंड के लिए नंबर क्या हो जाएगा? फफूंड में कितना हो जाएगा? पांच। पाशन के लिए कितना हो जाएगा? तीन। तो वापस डाल देते हैं यहां पर नंबर। तो एन टू की जगह कितना कर दूंगा मैं यहां पर? पांच। एन वन की जगह मैं कितना कर दूंगा इस बार? हर बार क्या ले रहा था? वन। देखो एन वन की जगह वन नहीं आता, तीन भी आ सकता है ना। एन टू की जगह टू नहीं आता, जहां से ट्रांजिशन कर रहा है वहां पर आ जाएगा। सूत्र लगा देंगे, total spectrum lines N two minus N one, N two minus N one plus one, भाजक कितना हो जाएगा? दो। एन टू कितनी है मेरे पास? पांच। एन वन कितनी है मेरे पास? तीन। एन टू कितनी है मेरे पास? पांच। एन वन कितनी है? तीन, प्लस का एक, भाजक दो। तीन माइनस पांच माइनस तीन करेंगे तो कितना बच जाएगा? दो। यहां पर करेंगे तो ये कितना हो जाएगा? पांच और एक छह, छह माइनस तीन करूंगा तो कितना हो जाएगा? तीन। दो भाग दे दूंगा तो ये कितनी हो जाएगी? तीन। तो टोटल स्पेक्ट्रम लाइंस का नंबर कितना हो जाएगा? तीन। बना करके देख लेता हूं बन रही है या नहीं बन रही है, बना लेते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर क्या करेंगे, सबसे पहले लाइमन, उसके बाद बामर, उसके बाद पाशन, उसके बाद ब्रैकेट, उसके बाद फफूंड। ठीक है, तो यहाँ पर सबसे पहले क्या डाल देंगे? लाइमन, उसके बाद बामर, उसके बाद पाशन, उसके बाद ब्रैकेट, उसके बाद फफूंड। हाँ, तो इस बार इलेक्ट्रॉन कहां से कहां में ट्रांजिशन कर रहा है? फफूंड से कहां आ रहा है? पाशन में। तो पहले कहां आएगा? फफूंड से आपका ब्रैकेट में, फिर कहां आएगा? फफूंड से पाशन में। क्लियर है? और उसके बाद कहां आ जाएगा आपका? ब्रैकेट से पाशन के अंदर आ जाएगा। तो दो रेखाएं कहां बनी? यहां पर। एक रेखा कहां बनी? यहां पर बनी। तो दो यहां बनी, एक यहां बनी। टोटल स्पेक्ट्रम रेखाएं कितनी बन गई? तीन बन गई। कितनी बन गई? तीन बन गई। क्लियर है? पक्का? ईमानदारी के साथ कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई दुविधा नहीं है। तो ग्राफ के थ्रू भी बना सकते हैं और इस तरह से भी देख सकते हैं। क्लियर है? चलिए यहां से आज का टॉपिक डालिए, स्पेक्ट्रम रेखाओं की संख्या, है ना। ये स्पेक्ट्रम का बनवा दिया था क्या? अवशोषण और उत्सर्जन।
अवशोषण और उत्सर्जन का बना लिया था क्या? एक बार ये डायग्राम बना देना, अवशोषण और उत्सर्जन का। क्लियर है? आगे चले। हाँ, ये बना लीजिएगा, ये पूरा इसका स्पेक्ट्रम बना लीजिएगा और उसके बाद स्पेक्ट्रम रेखाओं को ज्ञात करने का ये सूत्र लिख लीजिएगा। इस सूत्र को अलग से लिख दूं क्या कहीं? ये कहां से आ गया भाई, दिख रहा है क्या? क्लियर है? स्पेक्ट्रम निकाले, रेखाएं कहां से निकालेंगे?
bracket N two minus N one, N two minus N one plus one भाजक दो। क्लियर है? क्लियर है? आगे चलें, हो गया? दिख नहीं रहा है इसकी वजह से। हाँ तो ये लो ना, अरे बोल दो इसको, ये हटा दिया, अब दिख रहा है पूरा। और हटाएं क्या?
हो गया, ठीक है। चलिए आगे पहला क्वेश्चन करके लिख लीजिएगा। क्वेश्चन वन, इलेक्ट्रॉन यदि ब्रैकेट श्रेणी से लाइमन श्रेणी में गमन करे तो कुल स्पेक्ट्रम रेखाओं की संख्या। क्लियर है? क्लियर है? पहले ये निकालने का लिख देना, उसके बाद इसकी श्रेणी भी बना देना किस तरह से बनेगी, ठीक है ना, है ना। इलेक्ट्रॉन ट्रांजिशन फ्रॉम ब्रैकेट श्रेणी टू लाइमन श्रेणी, है ना, ब्रैकेट सीरीज से लाइमन सीरीज के अंदर ट्रांजिशन करेगा। क्लियर है? चले आगे। हाँ क्लियर है। ये इसकी ट्रांजिशन सीरीज का स्पेक्ट्रम बना देना कि ये कैसे बनेगी, छह रेखाएँ, है ना, तीन बनेगी ब्रैकेट से, फिर बनेगी पाशन से, और फिर किससे बनेगी आपकी बामर से, ठीक है। क्लियर है? चले आगे। ओके, चले, चलिए, यदि इलेक्ट्रॉन कहां से ट्रांजिशन करे, फफूंद से पाशन श्रेणी में गमन करने पर कुल स्पेक्ट्रम रेखाओं की संख्या। क्लियर है? पक्का? ईमानदारी के साथ, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दुविधा नहीं है। क्लियर है? हाँ, चले, हाँ आगे चले बेटा, चलिए एनर्जी डायग्राम बना देना इसका, है ना, किस तरह से स्पेक्ट्रम रेखा बनेगी। तो फफूंद से बामर ब्रैकेट में, फफूंद से पाशन में, और फिर ब्रैकेट से किससे, पाशन में। तो इस तरह से दो यहां बनेगी, एक यहां बनेगी, टोटल कितनी हो जाएगी, तीन। क्लियर है? ठीक है, क्लियर है। चलिए आगे की तरफ अब अपन चलें तो अब अपन को एक बार क्या देखना है, प्रकाश स्पेक्ट्रम। प्रकाश वो नहीं जो आपकी कक्षा में पढ़ता था, ये प्रकाश है लाइट, जो ये ट्यूबलाइट के थ्रू, ये कैमरे के थ्रू, ये टी शर्ट के थ्रू सभी जगहों से निकले जा रही है ना, तो वो उस प्रकाश की बात हो रही है। तो ये जो प्रकाश है इसका भी क्या होता है, स्पेक्ट्रम होता है। और इसका जो स्पेक्ट्रम होता है, सबसे पहले इसमें कौन सा आता है आपकी गामा रेस। कौन सी आती है? गामा रेस, है ना, है ना। गाड़ी, आप यहां से क्या बोलेंगे, गाड़ी X U V in my range. क्या बोलेंगे? गाड़ी X U V in my range, है ना। जो एक गाड़ी आती है महिंद्रा की, उसका नाम है एक्सयूवी। अब आप उसे खरीद सकते हैं, तो ये क्या हो चुकी है, इन माई रेंज। आई मतलब हो गया इन, माई एम माने हो गया माई, और आर मतलब हो गया रेंज। अब मेरी गाड़ी एक्सयूवी खरीदने की क्या हो चुकी है, इमेज हो चुकी है, मैं खरीद सकता हूं। तो यहां से गाड़ी का मतलब क्या हो जाएगा आपका, गामा रे। कौन सी हो जाएगी, गामा। उसके बाद कौन सी हो जाएगी, एक्स रे। उसके बाद कौन सी हो जाएगी, यूवी। कौन सी हो जाएगी, यूवी। यूवी को हम क्या बोलते हैं आपकी, हाँ, अवरक्त रेखाएं, है ना। नहीं, यूवी को क्या बोलते थे आपकी, नहीं, अल्ट्रावायलेट बोलते हैं। हिंदी में क्या बोलते हैं, नहीं नहीं, अवरक्त तो इंफ्रारेड को बोलते हैं, पराबैंगनी किरणें, हाँ, पराबैंगनी, पराबैंगनी, पराबैंगनी किरणें। मेरी कक्षा में एक छात्रा का नाम था किरण, वो नहीं थी सलमान खान, ए, शाहरुख खान वाली, ये वो किरण नहीं है, ये सूर्यदेव द्वारा जो किरणें आ रही है, ये किरणें हैं, वो किरण थी, ये किरणें हैं। उसके बाद कौन आ जाएगा, दृश्य प्रकाश, है ना, क्या आ जाएगा, दृश्य प्रकाश, विजिबल। उसके बाद क्या हो जाएगा, अवरक्त, है ना, कौन सा हो जाएगा, अवरक्त, आईआर, इंफ्रारेड। कौन सा हो जाएगा, अवरक्त। उसके बाद कौन सा हो जाएगा, माइक्रोवेव, माइक्रो किरणें, कौन सी हो जाएगी, माइक्रो किरणें। और माइक्रो किरणें के बाद कौन सी हो जाएगी, रेडियो किरणें।
है ना। जितना भी आज के टाइम पे टेलीविजन, मोबाइल वगैरह काम कर पा रहा है ना, किसकी वजह से कर पा रहा है? रेडियो किरणों की वजह से ही चल पा रहा है। तो सबसे पहले वाली कौन सी थी? गामा किरणें। गामा किरणों के बाद क्या आई थी आपकी? एक्सरे किरणें, है ना। जब आपका हड्डी वगैरह टूट जाती है तो इन्हीं के द्वारा, इन्हीं किरणों के द्वारा क्या किया जाता है? पता लगाया जाता है ना आपकी एक्सरे किरणों के। उसके बाद पराबैंगनी, उसके बाद दृश्य। दृश्य जो है वो वापस क्या कर जाता है? टूट जाता है। किसके अंदर से? विबग्योर के अंदर। किसके अंदर? विबग्योर। किसके अंदर? विबग्योर के अंदर, है ना। सबसे पहले कौन सा आ जाता है? बैंगनी। उसके बाद कौन सा आ जाता है? ब्लू। उसके बाद कौन सा आ जाता है? ग्रीन, हरा। ब्लू को हिंदी में क्या बोलते हैं? हाँ, नीला, ब्लू। ये कौन सा हो जाता है? नीला। आसमान नीला नीला है सर, धरती हरी हरी है। पीला, नीला, पीला। ऑरेंज को क्या बोलते हैं? हाँ, नारंगी। अरे यार नारंगी खाते हो ना सर, इतना सा नहीं पता, नारंगी। और इसको क्या बोलते थे? लाल। लाल लाल रंग है सर, लाल लाल रंग है। ये कौन सा है आपका? दृश्य प्रकाश है। कौन सा है? हाँ, कौन सा? विबग्योर, वॉयलेट, इंडिगो। हाँ आई रह गया ना इंडिगो। इंडिगो कौन सा होता है? हाँ, इंडिगो को क्या बोलते हैं? वॉयलेट, विबग्योर, आसमानी है ना? नहीं, आसमानी थोड़ा ना बोलते हैं इंडिगो को, बैंगनी नहीं, वॉयलेट तो बैंगनी होता है, ये तो पता है। बैंगनी को क्या वो इंडिगो? हाँ आसमानी होता है, इंडिगो आसमानी होता है। आसमानी लिख दो तुम तो, ध्यान रखो आसमानी। यार मैं तो क्या अब इंग्लिश इंग्लिश बोल करके मेरे तो ये लट गया है, है ना। Violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red, है ना। विबग्योर, आपको तो किससे ध्यान रखना है? विबग्योर से याद रखना है। किससे याद रखना है? विबग्योर से ही याद करना है ना। Violet, indigo, blue, green, yellow, orange और रेड, है ना। इसको वॉयलेट को तो बैंगनी कहते हैं, ये तो ना यार मैं भी हिंदी मीडियम से पढ़ा हूं, ऐसा मत बोलो तो। हाँ, इसको तो बैंगनी कहते हैं, है ना। इसको आसमानी कह देंगे, इसको नीला, इसको हरा, इसको पीला, इसको नारंगी और उसको लाल। क्लियर है पक्का? ये किसका है? प्रकाश का स्पेक्ट्रम है। किसका है? प्रकाश का स्पेक्ट्रम है। इसमें ये सारी किरणें होती है। इन किरणों की ये देखा जाता है, ये जो गामा किरणें होती है इनकी ऊर्जा क्या होती है? अधिक होती है। ऊर्जा क्या होती है? अधिक। इनकी जो आवृत्ति होती है जिसे हम क्या बोलते हैं? फ्रीक्वेंसी, ये भी क्या होती है? अधिक होती है। और इनकी जो तरंग दैर्ध्य है, क्या है? जो तरंग दैर्ध्य है वो क्या हो जाती है? कम हो जाती है। और जैसे ही हम गामा किरणों से कहां पर चलते हैं? रेडियो तरंगों की चल-, तरफ चलते हैं, तो रेडियो तरंगों के लिए ये सारी कहानी क्या हो जाएगी? उल्टी लिख दी जाएगी। तो कैसे लिख देंगे इसके लिए हम सारी कहानी को? सबसे पहले ऊर्जा को क्या किया था? अधिक, तो ऊर्जा को क्या कर देंगे हम यहां पर? कम कर देंगे। इसके बाद हम आवृत्ति को भी क्या कर देंगे? कम कर देंगे। और तरंग दैर्ध्य को क्या कर देंगे? बढ़ा देंगे। तरंग दैर्ध्य को क्या कर देंगे? बढ़ा देंगे, है ना। दैर्ध्य क्लियर है पक्का? इसी तरह से जब हम विबग्योर को लिखेंगे तो विबग्योर के अंदर भी ये लिखेंगे, जो बैंगनी है इसकी ऊर्जा क्या हो जाएगी? अधिक हो जाएगी, तो तरंग दैर्ध्य क्या हो जाएगी? कम हो जाएगी। इसी तरह से लाल के लिए ऊर्जा क्या हो जाएगी? कम हो जाएगी, और तरंग दैर्ध्य क्या हो जाएगी? अलग हो जाएगी, है ना। आपने सुना होगा ना रेले का लॉ, फिजिक्स में सुना है रेले का लॉ, जितनी भी डेंजर साइन होती है, है ना, जैसे बोलते हैं कि महिला तू लाल कपड़े ना पहनना का डेंजर डेंजर लगती है। डेंजर लगने का मतलब जितने भी डेंजर साइन है वो किसके बने होते हैं? लाल के बने होते हैं ना। ऐसा क्योंकि ये कलर क्या करता है आपका, अलग-अलग कलरों में टूटता नहीं, मतलब कि इसका जो डिस्पर्जन है, मतलब कि जो बिखरने का जो कलर होता है वो क्या होता है? बिखर नहीं पड़ता, एक ही जगह इसका फोकस बना रहता है ना। डिस्पर्जन का फिनोमेना यहां पर नहीं देखने के लिए मिल पाता रेड के अंदर। क्लियर है? तो एक बार ये लिख लीजिएगा, है ना। ये किसका है? प्रकाश का स्पेक्ट्रम है, क्योंकि हमने जो स्पेक्ट्रम ही रेखाएं बनाई है ना, वो सारी रेखाओं को इसके अंदर देखना पड़ेगा अभी। गामा किरणें, एक्स किरणें, यूवी किरणें, दृश्य प्रकाश, अवरक्त किरणें, माइक्रोवेव और रेडियो किरणें। क्लियर है? जो दृश्य प्रकाश है वो टूट जाएगा किसके अंदर? विबग्योर के अंदर। Violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red.
हाँ, जो गामा किरणें होती है उनकी ऊर्जा सर्वाधिक होती है और उनकी आवृत्ति भी क्या होती है, सर्वाधिक होती है, किंतु उनकी तरंग दैर्ध्य क्या हो जाती है, कम हो जाती है। आगे की तरफ अपन मैक्सवेल का रेडिएशन कॉन्सेप्ट समझेंगे तो वहां पर इनको वापस देखेंगे, क्योंकि ऊर्जा का जो सूत्र होता है वो होता है ई बराबर एच न्यू। क्या हो जाता है, ई बराबर एच न्यू। तो यहां पर एच हो जाता है प्लांक कांस्टेंट और न्यू हो जाता है आपकी आवृत्ति। आवृत्ति को हम क्या लिख सकते हैं, प्रकाश का वेग और भाजक क्या हो जाएगा, तरंग दैर्ध्य। तो जब अपन यहां पर इस अंश को बढ़ाएंगे तो इसका हर अपने आप क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, क्योंकि अंश के अंदर कौन है, आपकी ऊर्जा है। तो ऊर्जा अगर बढ़ेगी तो तरंग दैर्ध्य अपने आप क्या होने लगेगी, कम होने लगेगी। तो अपन यहां से जब इसका स्पेक्ट्रम बनाते हैं, गाड़ी X U V in my range, तो गाड़ी जो है, जो गामा रेज है, ये गामा रेज पता है आपको, किसी ने मार्वल मूवी देखते हो, हल्क नाम का कैरेक्टर देखा है, हल्क मार्वल मूवी में एक हल्क नाम का कैरेक्टर है, एक मूवी है मार्वल्स की, हल्क कैरेक्टर है, उसके अंदर यही किरणें है, गामा किरणें। इन गामा किरणों के कारण ही उसकी जो कोशिकाएं उसने क्या कर दी है, अत्यधिक ग्रोथ कर ली है ना, इस गामा किरणों के कारण ही। क्लियर है बेटा, चलें आगे, ठीक है। तो यहां पर हमने जो ये बनाई है क्या, हाइड्रोजन परमाणु की स्पेक्ट्रम रेखा, ये सारी रेखाएं किसके ऊपर वैलिड है बेटा, हाइड्रोजन परमाणु या हाइड्रोजन जैसी प्रजाति। तो कौन सी है सबसे पहले, लाइमन, लाइमन के बाद बार्मर, बार्मर के बाद पाशन, पाशन के बाद ब्रैकेट, ब्रैकेट के बाद पफुंड, है ना। और ऐसे चलते चलते कहां तक चली जाएगी, अनंत तक चले जाएगी। इसके बाद हम्फ्री वगैरह अलग अलग आती रहती है। अब इसमें से जो लाइमन श्रेणी है ना, इसमें से जो लाइमन श्रेणी है वो आपको कहां पर देखने के लिए मिल पाती है, यूवी के अंदर, पराबैंगनी किरणों में। कहां देखने के लिए मिल पाती है, पराबैंगनी के अंदर। और उसके बाद जो आपकी बामर है ये किसके अंदर देखने के लिए मिल पाती है, विजिबल के अंदर। कहां पर, विजिबल के अंदर, दृश्य प्रकाश के अंदर। और इसके पश्चात जितनी भी रेखाएं बनेगी वो सारी की सारी किसमें बन जाएगी, आईआर में बन जाएगी। कहां बन जाएगी, आईआर, अवरक्त किरणें बन जाएगी, ठीक है ना। तो पराबैंगनी, उसके बाद दृश्य प्रकाश, और दृश्य प्रकाश के बाद कहां बन जाएगी? अवरक्त किरणों के अंदर आपको क्या हो जाएगी? देखने के लिए मिल पाएगी। तो इन श्रेणियों को अगर प्रकाश के स्पेक्ट्रम के अंदर देखा जाए तो जैसे प्रकाश का स्पेक्ट्रम था, गाड़ी X UV in my range, gamma rays, X rays, है ना, इन सभी का देखे जाएंगे। तो इन श्रेणियों को कहां रखेंगे उनके, तो कहां पर रखेंगे? इसको रखेंगे आपके यूवी के अंदर, इसके अंदर विजिबल में, इसके अंदर आईआर के अंदर। जैसे उदाहरण के रूप में अगर मैं क्या करता हूं, मैं सोडियम परमाणु लेता हूं। क्या लेता हूं? सोडियम परमाणु। और इस सोडियम परमाणु को क्या करता हूं मैं? ऊर्जा देता हूं। क्या देता हूं? ऊर्जा देता हूं। और इसको दी गई ऊर्जा क्या कहलाती है? आईपी कहलाती है। क्या कहलाती है? आईपी, है ना, आयनन विभव। आयनन विभव को वैसे मैं पीरियोडिक टेबल नाम के एक चैप्टर में पढ़ाऊंगा। ये वो ऊर्जा है, इसको ग्रहण करके इलेक्ट्रॉन क्या करता है, आपका बाह्यतम कोश से क्या कर जाता है, निष्कासित हो जाता है। तो किसी भी उदासीन गैसीय परमाणु के बाह्यतम कोश से एक इलेक्ट्रॉन को निष्कासित करने के लिए जो ऊर्जा दी जाती है उसे क्या बोलते हैं? आयनन विभव बोलते हैं। क्या बोलते हैं? आयनन विभव बोलते हैं। तो ये रहा इसका नाभिक सोडियम का, और ये रहे इसके कोश, और इसके बाह्यतम कोश में कितना इलेक्ट्रॉन पड़ा हुआ है? एक इलेक्ट्रॉन पड़ा हुआ है। कितना पड़ा हुआ है? एक इलेक्ट्रॉन। एक इलेक्ट्रॉन को इलेक्ट्रॉन जब इस ऊर्जा को क्या करेगा? ग्रहण करेगा, तो ये इलेक्ट्रॉन बाहर की तरफ क्या हो जाएगा? निष्कासित होगा। तो जब ये इलेक्ट्रॉन बाहर की तरफ निष्कासित होगा ना, तो ये कहां पर चला जाएगा? आपका विजिबल क्षेत्र में चला जाएगा। कहां चला जाएगा? विजिबल। और विजिबल क्षेत्र में जाने की वजह से जब सोडियम परमाणु को गर्म किया जाता है तो वो कैसा कलर का दिखता है? येलो कलर का दिखता है। कैसा दिखता है? येलो कलर का दिखता है। तो ये जो पीला कलर है, येलो कलर है, क्यों दिख पा रहा है? क्योंकि इसके इलेक्ट्रॉन ने जो ट्रांजिशन किया, जो गमन किया, वो कौन से क्षेत्र में किया? आपके विजिबल दृश्य प्रकाश में किया। और दृश्य प्रकाश के भी कौन सी तरंग दैर्ध्य वाले में किया? आपकी पीली तरंग दैर्ध्य के अंदर किया, है ना। हर प्रकाश की क्या होती है? अपनी एक तरंग दैर्ध्य होती है ना। जैसे कि आप बायो के अंदर पढ़ोगे तो जो 400 से 700 नैनोमीटर का जो स्पेक्ट्रम होता है, आपको पढ़ाया होगा, है ना, फोटोसिंथेसिस के बारे में सुना होगा, है ना, प्रकाश संश्लेषण का जो प्रोसेस होता है उसके अंदर जैसे ये सूर्य है, है ना, तो ये सूर्य, तो सूर्य से तो आपके भिन्न भिन्न प्रकाश निकलेंगे, सारे गामा रेस, एक्स रेस, सभी प्रकार के प्रकाश निकलेंगे। तो इसमें से वो प्रकाश जो कितना हो जाएगा, 400 से 700 नैनोमीटर के आसपास का कुछ होता है, इस प्रकाश को जब पेड़ की पत्तियों के ऊपर डाला जाता है तो यही प्रकाश क्या कर सकता है, आपका प्रकाश संश्लेषण का प्रक्रम कर सकता है, जिसके अंदर CO2 प्लस वाटर में यहां पर प्रकाश डलने पर क्या हो जाएगा, C6H12O6 ग्लूकोज का क्या हो जाएगा, निर्माण हो जाएगा। तो ये वो तरंग दैर्ध्य होती है। तो जैसे कलर होते हैं ना, जैसे लाल कलर है, पीला कलर है, हरा कलर है, नीला कलर है, आसमानी कलर है, हर प्रकाश की क्या होती है, एक तरंग दैर्ध्य होती है, है ना। तो जैसे ये जब जाता है ना, तो ये पीले प्रकाश की तरंग दैर्ध्य में क्या कर जाता है, चला जाता है। तो इसका कैसा आ जाता है, पीला कलर दिखना क्या हो जाता है, प्रारंभ हो जाता है। तो जब ये सोडियम धनायन बन जाएगा तो कैसे कलर का दिखेगा, पीले कलर का दिखेगा, क्योंकि ये कौन से चले में जाता है, दृश्य क्षेत्र में। अगर ये किसके अंदर चला जाएगा, अवरक्त में चला जाएगा तो भी हमें नहीं दिखा पाएगा। अगर ये यूवी में चला जाएगा, है ना, पराबैंगनी में, तब भी हमें नहीं दिख पाएगा, क्योंकि हमारी आंखें किसको देख सकती है, सिर्फ दृश्य प्रकाश को। किसको देख सकती है, दृश्य प्रकाश को ही क्या कर सकती है, देख सकती है। अलग अलग जीवों में, जैसे गाय के लिए कहते हैं तो वो दृश्य प्रकाश के अलावा भी कुछ देख सकती है। तो ऐसे अलग अलग प्रकाश को क्या कर सकते हैं, देखे जा सकते हैं ना। तो हर जीव के अंदर अलग अलग प्रकाश की तरंग दैर्ध्य को देखने की ताकत होती है। तो इस तरह से अब हमें क्या करना है, इन श्रेणियों की क्या निकालनी है, तरंग दैर्ध्य निकालनी है। क्या निकालनी है, तरंग दैर्ध्य निकालनी है, ठीक है। तो पहले ये बना लीजिए, ठीक है। लाइमन श्रेणी के आगे लिख देना यह यूवी के अंदर उपस्थित होगी, उसके बाद बामर के अंदर लिख देना यह दृश्य प्रकाश में उपस्थित होगी, इसके पश्चात सभी श्रेणियां आईआर के अंदर उपस्थित होगी। क्लियर है, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन जब भी अगर आपका कहां पर आता है, लाइमन में करता है, तो हम क्या बोल देंगे, ये पराबैंगनी किरणों के अंदर दिखेगा। और अगर बामर में आ जाता है तो कौन बोल देंगे, दृश्य प्रकाश में दिखेगा। और अगर इसके बाद किसी में भी आता है तो वो क्या बोल देंगे, अवरक्त के अंदर आ जाएगा, इंफ्रारेड के अंदर देखने के लिए मिल पाएगा। अब हम प्रत्येक श्रेणी की क्या निकालने जा रहे हैं, तरंग दैर्ध्य निकालने जा रहे हैं। क्या निकालने जा रहे हैं, तरंग दैर्ध्य। जैसे प्रकाश की तरंग दैर्ध्य होती है ना, 400 से नैनोमीटर अलग अलग दिखने के लिए मिल पाती है, इसी तरह से इसकी भी क्या निकालेंगे, तरंग दैर्ध्य निकालेंगे। तो सबसे पहले क्या निकालेंगे, हाइड्रोजन परमाणु के रेखीय स्पेक्ट्रम श्रेणी तरंग दैर्ध्य। क्लियर है? पक्का? तो सबसे पहले तरंग दैर्ध्य का सूत्र क्या होता है? एक बटा one lambda R H Z square एक बटा एन वन स्क्वायर माइनस एक बटा एन टू स्क्वायर। क्लियर है? ये किसका सूत्र है बच्चों? तरंग दैर्ध्य निकालने का। किसका निकालेगा? तरंग दैर्ध्य निकालने का ये क्या है? सूत्र है। जहां पर N1 क्या है, जहां पर इलेक्ट्रॉन क्या कर रहा है, गमन करेगा, और N2 क्या है, जहां से इलेक्ट्रॉन आएगा। क्लियर है? RH क्या आता है? रिडबर्ग नियतांक। रिडबर्ग नियतांक, इसकी इकाई इंपॉर्टेंट, इसका मान और इसकी इकाई, इकाई हो जाती है इसकी एंगस्ट्रॉन्ग, और इसका मान हो जाता है कितना हो जाएगा? 912 एंगस्ट्रॉन्ग, 9 से 12 एंगस्ट्रॉन्ग। कितना हो जाता है? 912 एंगस्ट्रॉन्ग। यहां ये क्या लैम्डा क्या हो जाएगा? तरंग दैर्ध्य हो जाएगी। ये क्या हो जाएगा? श्रेणी N1, ठीक है ना। जेड क्या हो जाएगा? परमाणु क्रमांक। क्लियर है? ठीक है बेटा, क्लियर है क्या? ठीक है। तो सबसे पहले अपन क्या करेंगे? लाइमन के लिए निकालेंगे। किसके लिए निकालेंगे? लाइमन के लिए। कहां कहां से निकालेंगे? जब लाइमन में इलेक्ट्रॉन कहां से आएगा? बामर से आएगा। कहां से आएगा? लाइमन से बामर में आएगा। और एक बार कहां से आएगा? अनंत से आएगा। कहां से आएगा? अनंत से आएगा। तो एक बार तो कहां पर लाएंगे? लाइमन में। N1 बराबर कितना हो जाएगा? 1, और N2 बराबर कितना हो जाएगा? 2। और एक बार कहां लाएंगे? N1 बराबर तो 1 और N2 बराबर कितना हो जाएगा? अनंत। कितना हो जाएगा? अनंत हो जाएगा। क्लियर है? इस मान को रखेंगे यहां पर पहले वाले के लिए एक बटा वन लैम्डा आर एच। इसके अंदर बच्चा ये ध्यान रखना, ये जो 912 है ना, ये रिडबर्ग नियतांक के एक बटा है ना, वन अपॉन आर एच का मान 912 होता है ना। ऐसे नहीं आप इसको आर एच का मान रख दो, है ना, वन अपॉन आर एच का मान कितना होता है? 912 होता है ना। इस बात का ध्यान रखना है ना, आर एच का मान नहीं, वन अपॉन आर एच का मान कितना होता है? 912 एंगस्ट्रॉन्ग होता है। क्लियर है? इस बात का भी ध्यान रखेंगे। आर एच हो जाएगा यहां पर जेड स्क्वायर, एन वन की जगह कितना कर देंगे? 1 का मान, एन टू की जगह कितना कर देंगे? 2 का वर्ग, वन अपॉन लैम्डा, यहां क्या हो जाएगा? आर एच, जेड का मान कितना हो जाएगा? 1, का वर्ग one upon one minus one upon four कितना हो जाएगा, एक बटावा चार आ जाएगा। तो यहां से क्या कर देंगे, एलसीएम ले लेंगे, एक बटावा एक, एक बटावा चार, भाग हो जाएगा चार, तो ऊपर कितना आ जाएगा चार, चार माइनस एक कितना हो जाएगा तीन बटावा चार, कितना हो जाएगा। इस पूरे को सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा तीन बटे चार। तो ये आ जाएगा एक बटा लेमड़ा, ये आ जाएगा आर एच, और ये कितना हो जाएगा तीन बटे चार। तो यहां से क्या आने वाला है, एक बटा लेमड़ा आने वाला है। हमें क्या चाहिए, लेमड़ा चाहिए। इसको क्या कर देंगे, व्युत्क्रम कर देंगे, तो उल्टा कर देंगे, तो यहां पर इसका व्युत्क्रम लेंगे तो लेमड़ा बराबर कितना हो जाएगा चार बटे चार बटे तीन इंटू एक बटा आर एच। एक बटा आर एच का मान कितना हो जाएगा नाइन वन टू। तो यहां से तरंग दैर्ध्य कितनी आ जाएगी, एक बटा लेमड़ा चार, ये तीन, एक बटा लेमड़ा कितना हो जाएगा नाइन वन टू। तो यहां पर इसका भाग देंगे तो तीन एकम, सॉरी तीन तिया नौ, बारह एक साथ नहीं आ जाएगा तो कितना हो जाएगा तीन जीरो चार, कितना आ जाएगा तीन जीरो चार, कितना आ जाएगा थ्री जीरो फोर। नौ सौ बारह में भाग देंगे तो कितना हो जाएगा नौ सौ बारह भाजक तीन, तीन तिया नौ, यह आ जाएगा शून्य, एक आएगा तो एक साथ दूसरी संख्या को निकाल सकते तो पहले क्या लगाना पड़ेगा, शून्य लगाना पड़ेगा। तो यहां पर क्या लगा देंगे शून्य, इधर भी क्या लगा देंगे जीरो। अब क्या कर देंगे, सॉरी वहां पर जीरो लगा देंगे और यहां पर कितना लगा देंगे, ये वन आ गया। फिर दूसरी संख्या लेनी है तो जीरो लगाना पड़ेगा तो बारह, तीन चौक कितना हो जाएगा बारह, तो ये आ गया बारह और ये हो गया तीन सौ चार। तीन सौ चार को चार से गुणा कर देंगे तो चार चौक सोलह, एक, चार तरी कितना हो जाएगा बारह। तरंग दैर्ध्य कितनी आ गई बारह सौ, है ना, एक हजार दो सौ सोलह, कितनी हो जाएगी एक हजार दो सौ सोलह के एंगस्ट्रॉम के आसपास आपको क्या हो जाएगी तरंग दैर्ध्य देखने के लिए मिल पाएगी। क्लियर है? कुछ समझ में नहीं आया है? ये बहुत अच्छा क्वेश्चन किया आपने, वेरी गुड, ये सबसे अच्छा क्वेश्चन था। देखिए वापस समझते हैं एक एक स्टेप को धीरे धीरे। हम क्या कह रहे हैं, यदि इलेक्ट्रॉन बामर श्रेणी से लाइमन श्रेणी में आता है, कहां पर आता है, बामर श्रेणी से लाइमन श्रेणी में आता है, तो ये कितनी तरंग दैर्ध्य उत्पन्न करेगा, कितनी तरंग दैर्ध्य बनाएगा, क्योंकि ये श्रेणियां हैं, ये श्रेणी जैसे प्रकाश की अलग अलग श्रेणी थी, गामा किरणें और ये थी, इनकी खुद की तरंग दैर्ध्य थी, तो ये भी एक स्पेक्ट्रम की श्रेणी है, तो इनकी भी तरंग दैर्ध्य होनी चाहिए। तो ये तरंग दैर्ध्य कब बनती है, जब इलेक्ट्रॉन क्या करता है, गमन करता है एक श्रेणी से दूसरी। तो ये उच्च ऊर्जा यानी कि बामर श्रेणी में था इलेक्ट्रॉन और कूद करके कहां पर आ रहा है, लाइमन श्रेणी में आ रहा है। तो ऐसी परिस्थिति में ये कितनी तरंग दैर्ध्य बनाएगा, क्या बनाएगा, कितनी तरंग दैर्ध्य बनाएगा, क्योंकि जब ये कूदेगा तो अपने अंदर से क्या निकालेगा, ऊर्जा निकालेगा। अपने अंदर से क्या निकालेगा, ऊर्जा निकालेगा। ऊर्जा किसके रूप में निकलेगी, फोटोन के रूप में। और फोटोन क्या है, आपका रेडिएशन है, रेडिएशन है तो उसकी क्या हो जाएगी, तरंग दैर्ध्य हो जाएगी। तो ये तरंग दैर्ध्य हमें निकालनी है। कब निकालनी है, जब सेकंड से कहां कूदे? प्रथम में, मतलब दूसरी सीढ़ी से पहली सीढ़ी में आए, ऐसा मान लो, दूसरी सीढ़ी से पहली, ये मेरी दूसरी सीढ़ी है, मैं इस पे पहली सीढ़ी पे ही आ गया, दूसरी सीढ़ी से पहली सीढ़ी पे आया, तो मुझे कितनी तरंग दैर्ध्य बनानी पड़ेगी, कितनी तरंग दैर्ध्य बनानी, तो इसको निकालने का एक सूत्र है। क्या सूत्र है? एक बटा लैम्बडा, एक बटा तरंग दैर्ध्य बराबर आर एच, ये क्या है? रेडबर्ग नियतांक। जेड यहां पर क्या है? परमाणु क्रमांक। एक बटा one upon N one minus one upon N two, ये सूत्र मैंने यहां बताया था, one upon N two minus one upon N one. Clear है? अब मैं यहां पर मान रखना प्रारंभ करूंगा, एन वन की जगह वन, एन टू की जगह टू, तो एक का वर्ग किया तो एक, दो का वर्ग किया तो चार, तो यहां एक बट्टा लैम्बडा आर एच, क्योंकि ये सभी चीजें मैं किसके लिए निकाल रहा हूं? हाइड्रोजन के लिए निकाल रहा हूं। किसके लिए निकाल रहा हूं? हाइड्रोजन के लिए। इसीलिए परमाणु क्रमांक मेरा हमेशा कितना चलेगा यहां पर? एक चलेगा। कितना चलेगा? एक चलेगा। तो परमाणु क्रमांक रख दिया वन और इसका भी क्या कर दिया? वर्ग। अब मैंने को इसको सॉल्व करना है, एक माइनस एक बटा चार, जब एक में से एक चौथाई को घटा देते हैं, एक में से एक चौथाई को घटा देते हैं तो कितना बच जाता है? तीन चौथाई बच जाता है। कितना बच जाता है? तीन चौथाई आपका बच जाएगा। मतलब कि ये रोटी है, ये रोटी के मैंने चार हिस्से कर दिए, इसमें से ये वाला हिस्सा निकाल दिया तो कितना? एक, दो, तीन, और कितने में से था? चार हिस्सों में से था, तो इसलिए क्या हो गया? तीन चौथाई। तो एक में से जब एक बट्टा चार को घटाते तो कितना आ जाता है? तीन बटे चार। कैसे घटाते मैंने सिखा दिया, ठीक है। तो यहां पर वन, नीचे कुछ नहीं है तो वन मान लिया, एक बटा चार, नीचे आ, ले लेंगे इसका एलसीएम ले लेंगे, एक और चार का एलसीएम कितना हो जाएगा? चार ही हो जाएगा, ठीक है। लघुत्तम समापत्य कहते हैं ना, हाँ, एलसीएम ले लेंगे तो ये कितना हो जाएगा? चार। नीचे वाली हर से क्या देते हैं इसमें? भाग देते हैं, और जो भी भागफल आता है उसको कितने से गुणा कर देते हैं? एक से। देखो ये सॉल्व करना आना चाहिए, अभी इसके क्वेश्चन आएंगे बहुत सारे, तो आपको ये इस तरह से आपकी इन संख्याओं को सॉल्व करना आना चाहिए। जैसे आपको लिखा हुआ है यहाँ पर दो बटे तीन माइनस तीन बटे चार, तो अब इस संख्या को आपको घटाना है, तो ये घटाना आपको आना चाहिए, है ना। कैसे घटाएंगे? सबसे पहले इनका क्या ले लेंगे, क्योंकि ये दोनों ही भिन्न संख्या है तो दोनों का क्या कर देंगे? गुणा कर देंगे। तो ये चार तरी कितना हो जाएगा? बारह। नीचे वाला जो हर होता है इससे क्या देते हैं? इसमें भाग देते हैं, तो बारह का भाग देंगे कितने में? तीन में। तीन चौक कितना आ गया? बारह। तो ये क्या है? मेरा भागफल है, ये मेरा क्या है? भागफल, जिसे हम क्या बोलते हैं? क्यूशेंट। क्या बोलते हैं? क्यूशेंट। भागफल आने पर इसको ऊपर वाली संख्या से अंश से क्या कर देते हैं? गुणा कर देते हैं। तो चार तरी बारह, ऊपर कितना आ जाएगा? बारह आ जाएगा, माइनस का माइनस, फिर चार बारह में किसका भाग देंगे? चार का, तो चार तरी कितना हो जाएगा? बारह। इस बार भागफल कितना आ गया? तीन। अब तीन को किससे गुणा करेंगे? तीन से, तो तीन इंटू तीन कितना हो जाएगा? नौ। तो बारह माइनस नौ करेंगे तो कितना हो जाएगा? तीन।
हाँ, बारह में से नौ घटा देंगे तो कितना बचेगा? तीन, तो ये तीन बटे बारह। तो जब हम दो बटे तीन में से तीन बटा चार को घटाते हैं तो कितना आ जाता है? तीन बटे बारह आ जाता है, जिसको अगर काटेंगे तो कितना हो जाएगा? एक बटा चार आ जाएगा। कितना आ जाएगा? एक बटा चार आ जाएगा। क्लियर है? ऐसे इसी तरह से मैंने इसको भी क्या किया, सॉल्व किया, और इसको सॉल्व करने के बाद मेरे पास कितना मिल गया? तीन चौथाई मिल गया। इधर की तरफ था एक बटा लैम्बडा, इधर था आर एच, इधर था तीन बटा चार। अब मुझे एक बटा तरंग दैर्ध्य नहीं चाहिए, मुझे क्या चाहिए? तरंग दैर्ध्य चाहिए। तो इस पूरी राशि को क्या कर दूंगा? व्युत्क्रम, उल्टा कर दूंगा, घुमा दूंगा। तो जितनी भी अंश वाली राशियां हैं वो आ जाएगी हर में, और जितनी भी हर वाली राशियां हैं वो आ जाएगी अंश में। तो इस तरह से लैम्बडा जो हर में था वो कहां चला गया? अंश में चला गया। आर एच जो अंश में था वो कहां चला गया? हर में चला गया। चार जो कि हर में था कहां आ गया? अंश में। और तीन जो कि अंश में था कहां पर आ गया? हर के अंदर आ गया। इतना क्लियर है? यहां से तरंग दैर्ध्य आ गई। अब इसका सॉल्व करना स्टार्ट किया तो तीन बटा चार को तो तीन बटे चार रख दिया। एक बटा लैम्बडा का मान अभी अभी मैंने बताया कितना होता है? नौ सौ बारह एंगस्ट्रॉन्ग। कितना होता है? नौ सौ बारह एंगस्ट्रॉन्ग। ये मैंने यहां पर रख दिया, एक बटा लैम्बडा का मान दो सौ बारह एंगस्ट्रॉन्ग। कितना रख दिया? नौ सौ बारह एंगस्ट्रॉन्ग। अब इसमें तीन का भाग दिया, तीन के अंदर जब नौ सौ बारह का भाग देते तो आता है तीन सौ चार। कितना आता है? तीन सौ चार। अब तीन सौ चार से इसको भाग दे दिया तो कितना आ गया? तीन सौ चार। तीन सौ चार को फिर किससे गुणा किया? चार से। और चार का जब तीन सौ चार से गुणा करते हैं तो तरंग दैर्ध्य कितनी आ जाती है? एक हजार दो सौ सोलह एंगस्ट्रॉन्ग आ जाती है। बोलो क्लियर है क्या? अब पक्का ईमानदारी के साथ जली थोड़ी थोड़ी एक बार वापस समझने की कोशिश करना, नहीं तो फिर कल वापस समझा देंगे, ठीक है? क्लियर है? एक बार लिखो इसको, यहां से उतारो एज इट इज, है ना। लाइमन श्रेणी के लिए तरंग दैर्ध्य का मान जब वह बामर श्रेणी से लाइमन श्रेणी में इलेक्ट्रॉन का गमन हो, ठीक है। तरंग दैर्ध्य का मान क्या लिखोगे? तरंग दैर्ध्य का मान जब इलेक्ट्रॉन बामर श्रेणी से लाइमन श्रेणी में गमन करे। तरंग दैर्ध्य का मान जब वो बामर श्रेणी से इलेक्ट्रॉन बामर श्रेणी से लाइमन श्रेणी में गमन करे, बामर श्रेणी से लाइमन श्रेणी में गमन करे। क्लियर है? कट रहा है ना? कट रहा है? क्लियर है क्या? ठीक है। ये पीछे वाला उतार लिया था क्या? ये वाली स्लाइड उतार ली थी क्या? हाँ ठीक है, तो यहां से ये उतार लो बस एज इट इज, है ना। देखिए अब थोड़ा सा गुणा भाग करना पड़ेगा क्योंकि इसके बाद मोल कॉन्सेप्ट स्टार्ट होगा तो वहां पर तो और करने पड़ेंगे, है ना, जहां पर आपको मोल निकालने पड़ेंगे, मोलरता, मोललता, ये सभी ज्ञात करने पड़ेंगे, तो देखिए और परेशानी आएगी।
फिजिक्स में तो इससे ज्यादा समस्या आएगी फिर। हम्म, पढ़नी नहीं है क्यों? सब्जेक्ट तो क्वेश्चन तो आएंगे ना उसके भी, छोड़ देंगे। कितने क्वेश्चन आते हैं फिजिक्स के? टोटल क्वेश्चन कितने आते हैं साइंस के? हाँ, 350 क्वेश्चन आते हैं, 150 और 150 जीके के 300 क्वेश्चन आते हैं ना। अपन तो बायो और chemistry देख लेंगे, हैं? फिजिक्स तो फिजिक्स देख लेगा। हाँ, टीचिंग एम्पलीट्यूड के भी 20। टीचिंग एम्पलीट्यूड में क्या करना है, वो तो हो ही जाते हैं, नहीं होते? अच्छा, क्यों पीटीईटी तो दिया होगा ना बीएड करने के लिए, तो उसमें तो आते हैं ना। तुम सबकी बीएड तो कंप्लीट होगी ना? हाँ, उसे यूं तो नहीं है कोई बिना बीएड किए ही यहाँ पहुंच गए। अरे बीएड कंप्लीट होनी चाहिए सेकंड ग्रेड देने के लिए। हाँ, पता पड़ा एग्जाम फॉर्म बनेगा बीएड, ये कब थी, इसकी तो बात ही नहीं हुई थी। तो ऐसा नहीं करना है ना। तो उसके अंदर भी तो आता है पीटीईटी में टीचिंग एप्टीट्यूड आता है ना वहां पर। तो अच्छा, वो अपन बीएससी बीएड वाले होंगे फिर, कोई सिर्फ बीएड वाला है? पहले बीएससी की फिर बीएड की। अब थोड़ा अच्छा हो गया, बीएससी बीएड दोनों साथ में हो जाती है। तो तुम तो सब स्कूलों में पढ़ा के आए हो करे हैं? नहीं गए पढ़ाने फिर? तो ये सब तो पढ़ाया होगा ना वहां पे, ये नहीं पढ़ाया तो क्या पढ़ाया? हिंदी इंग्लिश। स्कूल में कौन कौन पढ़ाने गया? सबको पढ़ाने। ये टीचर वीचर तो तुम पहले ही बन गए फिर तो। अच्छा, क्या पढ़ाया बच्चों को? अच्छा, मान लिया था, चलो इस बहाने तू बोली तो सही। ये मान लिया कि हम अब टीचर बन चुके हैं। ये टीचर की जॉब सबसे अच्छी होती है पता है, सबसे बढ़िया जॉब ही टीचर की है। कुछ नहीं होती ऐसा, गालियां देते रहते बच्चे सारे दिन भर। हाँ, इसलिए तो देखा हूं दुआ बरसती रहती है बच्चों के बराबर। जिस दिन उनके मार्क्स काट दिए उस दिन फिर दुआ वहीं से, कृपा वहीं से बरसती है मेरे ऊपर।
क्लियर है? ठीक है, अभी अपन ने कहां से निकाली? बामर से लाइमन में। अब अपन कहां से निकालेंगे? अनंत से लाइमन में। अब इलेक्ट्रॉन कहां से कूद के आ रहा है? दूसरी सीढ़ी से, पहली सीढ़ी से नहीं आ रहा है। कहां से कूद के आ रहा है? अनंत से। अनंत किसी ने देखा है? नहीं देखा है। यहां पर देखो, यहां दिखेगा अनंत, ये रहा अनंत, है ना, इस ब्लैक बोर्ड से और ऊपर ये क्या है? अनंत है, ऐसा दिखता है अनंत। ठीक है, अब अनंत से कहां आना है आपको? लाइमन में। एन वन बराबर वन, एन टू बराबर कितना हो जाएगा? अनंत। और ये प्यारा सा इलेक्ट्रॉन ये इसे घूमता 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 यहां पर पहुंच गया, नागिन डांस करता हुआ। ठीक है, यहां पर आ गया। अब ये यहां पर आया तो इसकी तरंग दैर्ध्य निकालो। साले वहीं बैठा रहता रहा, तेरे चक्कर में क्वेश्चन तो नहीं बनता, फालतू ही नीचे आया, तेरे चक्कर में क्वेश्चन अलग बन गया। आराम से ऊपर बैठता, हम भी परेशान नहीं होते, तू भी परेशान नहीं होता। एक वो आइंस्टाइन पता नहीं पेड़ के नीचे बैठा, एप्पल उसके माथे गिरा, फिजिक्स हमारे मार पे गिर गया। दूसरा तू इलेक्ट्रॉन को गिराया जा रहा है। ठीक है, तो इस बार क्या कर देंगे? One upon lambda R H Z one upon N one square minus one upon N two. एक बटा lambda as it is, Rydberg नियतांक एज इट इज, परमाणु क्रमांक इस बार भी कितना रहने वाला है? एक। इस बार एन वन की जगह तो कितना रखना है? वन ही रखना है, तो ये वन का वर्ग माइनस एन टू की जगह कितना कर देना है इस बार? एन टू की जगह कितना कर देना है इस बार? अनंत कर देना है। क्या कर देना है? अनंत। और उसका भी क्या कर देना है? वर्ग। तो एक बटा अनंत का वर्ग कितना हो जाता है? शून्य। कितना हो जाता है? शून्य। तो ये कितना हो गया पूरी टर्म? एक। तो यहां पर कितना बचा? एक बटा लैम्बडा आर एच, ये वन तो वन ही हो गया, क्लियर है। और इधर भी ये, ये वन और इधर भी ये कितना हो गया? एक का वर्ग एक। पूरा को क्या कर दिया? व्युत्क्रम कर दिया। तो यहां पर ये लैम्बडा ऊपर चला जाएगा और ये कितना हो जाएगा? वन अपॉन आर एच। और वन अपॉन आर एच को क्या बोलते हैं? नाइन वन टू एंगस्ट्रॉम। कितना बोलते हैं? नाइन वन टू एंगस्ट्रॉम। तो इलेक्ट्रॉन यदि अनंत से कूदता है तो उसकी तरंग दैर्ध्य क्या होती है? नौ सौ बारह एंगस्ट्रॉम। और किंतु जब वो जस्ट अपने से ऊपर वाली श्रेणी से कूद जाता है तो तरंग दैर्ध्य कितनी हो जाती है? है ना, एक हजार दो सौ सोलह। कितनी हो जाती है? एक हजार दो सौ सोलह एंगस्ट्रॉम के बराबर आएगी। तो कौन सी तरंग दैर्ध्य बड़ी हुई? जब वो सेकंड से। तो इसमें क्या हो जाती है? न्यूनतम तरंग दैर्ध्य और क्या हो जाती है? अधिकतम तरंग दैर्ध्य, है ना, मिनिमम और मैक्सिमम तरंग दैर्ध्य, है ना। एक बनती है मिनिमम और एक बनती है मैक्सिमम, है ना, न्यूनतम और अधिकतम। तो न्यूनतम तरंग दैर्ध्य कब बनेगी? जब इलेक्ट्रॉन कहां से कहां गमन करेगा? जस्ट अपने ऊपर वाली श्रेणी से। जैसे अपने ऊपर वाली श्रेणी से करेगा तो वो क्या हो जाएगी? अधिकतम तरंग दैर्ध्य होगी। और जब वो अनंत से कूदेगा तो वो क्या हो जाएगी? उसकी न्यूनतम तरंग दैर्ध्य हो जाएगी। क्लियर है? पक्का? एक बार ये लिख लो, उसके बाद लिखवाता हूं।
क्लियर है? क्लियर है क्या? उतार लिया? ठीक है, लिखिए इसमें। यदि इलेक्ट्रॉन, यदि इलेक्ट्रॉन, हाँ, यदि इलेक्ट्रॉन अनंत से, यदि इलेक्ट्रॉन अनंत से लाइमन श्रेणी में गमन करता है, यदि इलेक्ट्रॉन अनंत से लाइमन श्रेणी में गमन करता है तो, तो अनंत से लाइमन श्रेणी में गमन करता है तो उसकी न्यूनतम तरंगदैर्ध्य बनती है, तो उसकी न्यूनतम तरंगदैर्ध्य बनती है और इसका मान 912 एंगस्ट्रॉन्ग होता है। तो इसका मान 912 एंगस्ट्रॉन्ग होता है, तो इसका मान 912 एंगस्ट्रॉन्ग होता है। क्लियर है? यदि इलेक्ट्रॉन, यदि इलेक्ट्रॉन बामर श्रेणी से लाइमन श्रेणी में गमन करता है, यदि इलेक्ट्रॉन बामर श्रेणी से लाइमन श्रेणी में गमन करता है तो अधिकतम तरंगदैर्ध्य बनती है, मैक्सिमम वेवलेंथ बनती है, अधिकतम तरंगदैर्ध्य बनती है जिसका मान 1216 एंगस्ट्रॉन्ग होता है। 1216 एंगस्ट्रॉन्ग, 1216 एंगस्ट्रॉन्ग। ठीक है, क्लियर है, पक्का, ईमानदारी के साथ। चलिए अब हमें यही चीज किसके लिए निकालनी है, बामर श्रेणी के लिए निकालनी है। किसके लिए निकालनी है, बामर श्रेणी के लिए निकालनी है। तो अगला हम किसके लिए लिखेंगे, बामर श्रेणी। क्या लिखेंगे, बामर श्रेणी। बामर श्रेणी के लिए भी क्या निकालनी है, तरंग दैर्ध्य निकालनी है। क्या निकालनी है, तरंग दैर्ध्य। और तरंग दैर्ध्य कहां से कहां तक, एक बार अधिकतम और एक बार न्यूनतम। अधिकतम कब बनेगी और न्यूनतम कब बनेगी, इस बार एन वन कितना हो जाएगा 2 और एन टू कितना हो जाएगा 3। इस टाइम पे क्या बनेगी, अधिकतम, है ना, मैक्सिमम बनेगी। और यदि वो कहां करेगा, एन वन बराबर कितना हो जाएगा 2 और एन टू बराबर कितना हो जाएगा, अनंत हो जाएगा। कितना हो जाएगा, अनंत। तो इस टाइम पे कितनी बन जाएगी, न्यूनतम। कितनी बन जाएगी, न्यूनतम बन जाएगी। क्लियर है, पक्का, ईमानदारी के साथ, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई दुविधा नहीं है। चलिए निकालते हैं, यहां पर वापस सूत्र लगाएंगे, वन अपॉन लैम्बडा। यहां पर क्या निकाल रहे हैं हम, मैक्स निकाल रहे हैं। अधिकतम के लिए क्या वर्ड यूज करते हैं, मैक्स यूज करते हैं, लैम्बडा मैक्स बोलते हैं ना, लैम्बडा अधिकतम। ये कितना हो जाएगा, one upon lambda max is equal to R H one का स्क्वायर, यानी क्या है परमाणु क्रमांक जेड, हाइड्रोजन है इसलिए 1 ही लिख रहा हूं। वन अपॉन एन वन इस बार कितना है, 1 नहीं है, कितना है 2, 2 का क्या करना है वर्ग, माइनस तीन, एन टू कितना है 3, तो 3 का क्या कर देना है वर्ग कर देना है। क्या कर देना, 3 का वर्ग कर देना। तो ये कितना हो जाएगा 1/3 का वर्ग। तो 1 अपॉन लैम्बडा मैक्स बराबर कितना हो जाएगा आर एच, ये कितना हो जाएगा एक बटा व चार माइनस एक बटा कितना हो जाएगा नौ। क्लियर है? एक बटा लैम्बडा मैक्स बराबर आर एच, और इसको सॉल्व कर रहा हूँ यहाँ, तो कितना हो जाएगा चार नम छत्तीस हो जाएगा, एक बटा चार माइनस एक बटा नौ, ये कितना हो जाएगा छत्तीस, चार नम ये दिया तो ये कितनी बार आ जाएगा आपका नौ बार हो जाएगा, ये कितनी बार हो जाएगा चार बार, तो घटाएंगे तो कितना हो जाएगा पाँच बटे छत्तीस हो जाएगा। हाँ नौ माइनस पाँच चार कितना हो जाएगा पाँच हो जाएगा छत्तीस, तो ये कितना हो जाएगा आपका पाँच बटा हुआ छत्तीस हो जाएगा। व्युत्क्रम कर देंगे तो लैम्बडा मैक्स बराबर कितना हो जाएगा आपका पाँच बटा छत्तीस इंटू कितना हो जाएगा नाइन वन टू, तीन की टेबल से भाग दे दें तो ये कितना हो जाएगा एक जा दो बार, ये तीन सौ चार हो जाएगा। क्लियर है? तो यहाँ पर इसका भाग दे देंगे तो ये कितना हो जाएगा, गुणा कर देंगे एक बार, तीन सौ चार गुणा कितना पाँच, भाजा कितना बारह। क्लियर है? तो तीन सौ चार को पाँच से गुणा कर देंगे, तीन सौ चार गुणा करता कर देंगे पाँच, पाँच चौको बीस, दो पाँच तरी पंद्रह, और पंद्रह सौ बीस में किसका भाग दे देंगे बारह का भाग देंगे, तो कितना हो जाएगा बारह एक कम बारह, कितना बचेगा तीन और दो, है ना, बारह कम बारह, बारह दूनी चौबीस, बारह तेरह तो छत्तीस हो जाएगा, बारह कम बारह, बारह दूनी चौबीस, तो ये कितना हो जाएगा पंद्रह सौ बीस, है ना, चार तरी चार पंजा बीस, जीरो दो चार पाँच तरी पंद्रह, बारह कम बारह, यहाँ से भाग करेंगे तो ये तीन, ये बत्तीस, बारह दूनी चौबीस, और यहाँ से कटेंगे तो कितना हो जाएगा बारह में से चार चला जाएगा तो कितना हो जाएगा आठ, ऊपर बारह पंजे साठ, बारह छंग बहत्तर। हम्म हाँ इसका व्युत्क्रम किया, अच्छा यहाँ पर नहीं किया क्या, ये पूरा व्युत्क्रम होगा ना, ये लैम्बडा मैक्स हो गया, यहाँ पर ऊपर आ जाएगा छत्तीस, ये आ जाएगा पाँच, और ये कितना हो जाएगा एक बटा आर एच हो जाएगा। अच्छा फिर तो सही करना पड़ेगा, ये कितना हो जाएगा नौ सौ बारह हो जाएगा क्या, हाँ एक सेकंड फिर इसको सही कर देते हैं यहाँ से, ये कितना हो जाएगा छत्तीस बटे पाँच, और ये कितना हो जाएगा नौ सौ बारह हो जाएगा। क्लियर है पक्का? इसको छत्तीस को मैं पैंतीस मान लूँ क्या एक बार के लिए, हाँ तो ये कितना हो जाएगा सात बार हो जाएगा, सात इंटू नौ सौ बारह, तो ये सात दूनी चौदह का चार, कैरी क्या एक, तो ये कितना हो जाएगा सात कम सात और एक आठ, और सात नम तिरसठ, हाँ कितना हो जाएगा सात नम तिरसठ हो जाएगा।
सात दूनी चौदह का चार, कैरी क्या एक, एक ये सात और एक ये आठ और सात नम तिरसठ। तो ये कितना हो जाएगा आपका लैम्डा मैक्स बराबर कितना हो जाएगा सिक्स थ्री एट फोर। कितना हो जाएगा six three eight four approximately angstrom. ये किसका मान आ जाएगा आपका, लैम्डा मैक्स का मान आ जाएगा। किसका आ जाएगा, लैम्डा मैक्स का मान। किसके लिए आएगा ये, किसके लिए निकाल रहे हैं ये, बामर श्रेणी के लिए। किसके लिए लिख देंगे, बामर। तो आगे की तरफ क्या लगा देना, बी लगा देना, बामर। पहले हमने क्या निकाला, ये चीज किसके लिए निकाली, लाइमन के लिए। किसके लिए निकाली, लाइमन के लिए। तो लाइमन के लिए निकाली तो यहां पर अधिकतम कितनी आई, एक हजार दो सौ सोलह एंगस्ट्रॉन्ग। मिनिमम कितनी आई इसकी, नौ सौ बारह एंगस्ट्रॉन्ग। इसी तरह से अब बामर की निकाली तो बामर की अधिकतम कितनी आई, छह हजार तीन सौ चौरासी एंगस्ट्रॉन्ग के बराबर आपको देखने में आएगी। क्लियर है, पक्का? हाँ हाँ, इसलिए मैंने अप्रोक्स कर दिया ना यहाँ आंसर में। क्लियर है, मैंने वहां अप्रोक्स का साइन लगा दिया इसलिए कि एग्जैक्टली नहीं निकाला क्योंकि ज्यादा डिजिट का फर्क नहीं आएगा उसके अंदर, एक का मान में फर्क आएगा। क्लियर है? एक बार और, आर एच बार वन अपॉन लैम्डा सूत्र पता ही है, ठीक है, आर एच पता है, परमाणु क्रमांक की जगह जेड रख दिया। हम किसके लिए निकाल रहे हैं, तरंगदैर्ध्य निकाल रहे हैं, किसकी, बामर श्रेणी की। कहां से, जब इलेक्ट्रॉन कहां है, एन थ्री से, कहां से, ऊपर से नीचे आता है, एन थ्री से कहां है, एन वन के अंदर आए, सूत्र में डाला, एन वन की जगह टू डाल दिया, एन टू की जगह थ्री डाल दिया, ये पीछे लिखा है ना। इलेक्ट्रॉन कहां से आ रहा है, ये वन, ये टू और ये थ्री। तो इलेक्ट्रॉन कहां से आ रहा है, थ्री से कहां आ रहा है, सेकंड के अंदर आ रहा है, वन में नहीं, थ्री से कहां आ रहा है, सेकंड में, क्योंकि बामर है ना, बामर के लिए एन वन कितना हो जाता है टू, तो कहां से आ रहा है, थ्री से टू में आ रहा है। तो इसीलिए यहां पर क्या करेंगे, एन वन की जगह कितना डालेंगे, टू, और कहां से आ रहा है, थ्री से, तो थ्री से यहां डाल देंगे। तो एक का दो का वर्ग हो जाए चार, इसका हो जाएगा नौ। इसको सॉल्व करेंगे, जब हम इसको सॉल्व करते हैं किसको, एक बटा चार को माइनस कर देते हैं एक बटा नौ से, तो ये कितना हो जाता है पांच बटे छत्तीस। हमें क्या चाहिए, एक बटा लेमड़ा नहीं चाहिए, तो इसको क्या कर देंगे, व्युत्क्रम कर देंगे, तो ऊपर आ जाएगा छह बटा पांच और ये वन अपॉन आर एच कितना हो जाएगा, वन अपॉन आर एच के बराबर हो जाएगा। क्लियर है, पक्का, ईमानदारी के साथ? ये वाली, ठीक है, इसकी अधिकतम तरंगदैर्ध्य आप कल घर से निकाल करके लाएंगे, है ना। हम्म, अनंत से जो बामर श्रेणी में आएगा वो तरंगदैर्ध्य आपको निकालनी है, ठीक है। दूसरी से तीसरे में आया, तीसरे से दूसरे में आया, वो मैंने निकाल दी। अनंत से दूसरे में जो आएगा वो आपको निकाल के लानी है। हाँ, अनंत से जब दूसरे में आएगा, इसकी तरंगदैर्ध्य मिनिमम, न्यूनतम तरंगदैर्ध्य आपको निकाल के लानी है किसकी, बामर श्रेणी की।
बामर श्रेणी की अधिकतम तरंगदैर्ध्य मैंने निकाल दी, न्यूनतम तरंगदैर्ध्य आप निकालेंगे। लाइमन श्रेणी की अधिकतम कितनी आई थी? 1216, न्यूनतम कितनी आई थी? 912। क्लियर है? ठीक है, आगे चले, है ना। ये अधिकतम मैंने निकाल दी, कितनी आ गई? अप्रोक्सली 6384। क्लियर है? क्लियर है?